आज मैं बताने वाला हूं कि granny chapter 2 में हमें व्रेंच का यूज़ कैसे करना है और उसका क्या फ़ायदा है व्रेंच का यूज़ करने का, क्योंकि वो भी एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें। तो चलते हैं पहले ऊपर और व्रेंच ले लेते हैं, चलते हैं। अच्छा, पहले वो बता देता हूँ मैं कि व्रेंच का यूज़ करने का फ़ायदा क्या है, क्योंकि वो एक काफ़ी ज़्यादा मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है। हमें जाना है सीधे और ये गेट खोलना है। तो ये जो दिख रही है यहाँ पे नदी, इस नदी में रहता है एक भयानक जानवर। अगर आप डायरेक्ट उस तरफ जाना चाहोगे तो आपको वो मार देगा, आपकी एक लाइफ कम हो जाएगी। जैसे कि उधर वो पेट आ रहा है, वो ग्रैनी का पेट है। तो चलते हैं, और रेंज का यूज़ होता है इसके अंदर नीचे। तो चलते हैं पहले ऊपर और जाके हम पहले ले लेते हैं हमारा व्रेंच। व्रेंच रखा हुआ है ऊपर, चलते हैं। और भी जो आप देखना चाहते हो कमेंट में ज़रूर बताना वीडियो के, कि और किस चीज़ का बाकी है। ग्लास फ्यूज़ का, एक ग्लास फ्यूज़ का और कमेंट आया था तो उसकी वीडियो मैं और बना दूंगा। ले लेते हैं पहले व्रेंच, ये रखा हुआ हमारा व्रेंच। ओके, चलते हैं इस गेट से नीचे और वहाँ जाके उस नदी को है, उस नदी को बंद कर देंगे। उस नदी पे हम बना देंगे पुल, ताकि हमारे लिए ये और भी ज़्यादा आसान हो जाए। ये जो नदी है ये बन जाएगा पूरा पुल, तो हम इधर से उस तरफ आसानी से जा जा सकेंगे और वो जो जानवर है वो हमें कुछ नहीं कर पाएगा। देखो एक पीस ऑफ पिक्चर यहाँ रखा हुआ है। ऐसी पीस ऑफ पिक्चर का भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहता है अगर उसको ढूंढना है तो। ये जो दिख रही है मशीन, यहाँ पे हमें रेंच से इसका जो स्क्रू है वो ढीला करना है, ताकि पूरा आसानी से, जैसे कि ये घूम गया, ये घुमा है, मतलब ऊपर जो है वो जो तालाब नदी का जो रास्ता है वो पैक हो चुका है। तो चलते हैं ऊपर, देख लेते हैं हमारा रास्ता पैक हुआ है या नहीं। और अगर वो पैक हो चुका है तो फिर हम चलेंगे उसके उस तरफ। अगर हम डायरेक्ट उस तरफ जाएंगे तो हमें मार देगा। तो रेंच का यहाँ पे हो चुका है फिनिश। अब आता है, अगर उस तरफ जाना है तो हमें करना है मीट का यूज़। तो हम पहले लेने चलते हैं ऊपर मीट, क्योंकि हमें तो चेक करना है कि उस तरफ हमारा सामान रखा क्या है, असल जो पूरा रेंच का यूज़ है वो हुआ कैसे है। तो चलते हैं ऊपर, ले लेते हैं मीट। और क्योंकि मीट अगर लेके नहीं जाएंगे, जैसे ग्रैनी 1 में स्पाइडर हमें खा लेती थी मीट के टुकड़े से, ये यहाँ का लेग पीस रखा हुआ है ये, तो इस लेग पीस को ले लेते हैं और चलते हैं उस तरफ। अब हमें जाना है ग्रैनी के पेट की तरफ, तो वहाँ पर चलते हैं, क्योंकि वहाँ पर एक प्लेस रखी हुई जहाँ पे हमें इसे यूज़ करना है मीट को। और अगर हम इसके बिना उस तरफ जाएंगे तो जो पेट है ये हमें खा जाएगा, मार देगा, हमारी लाइफ ख़त्म कर देगा। तो हमें जाना है मीट को लेके। जैसे कि पहले मीट लेके मैंने यहाँ पे चेक किया, यहाँ पे रखा है क्रोबार, तो इसको कर लेते हैं यहाँ पर यूज़। उसके बाद फिर हम क्रोबार ले लेते हैं, और जल्दी जल्दी हमें क्रोबार लेना पड़ेगा, वरना ये जानवर इसका जो लेग पीस है वो खा के जल्दी से मारने आ जाता, लेकिन ये इस बाउंड्री के इस तरफ नहीं आ सकता। जैसे कि अगर अब हमें उस तरफ जाना है तो हमें एक और लेग पीस लेना पड़ेगा। And subscribe the channel.